क्या दानिश कनेरिया अब भारतीय नागरिक बनना चाहते हैं? क्या दानिश कनेरिया अब पूर्व पाकिस्तान स्पिनर से इंडियन क्रिकेट की तरफ रास्ता ढूंढ रहे हैं? ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि ये वक्त बिल्कुल सही है। इस वक्त पूरे देश में नागरिकता कानून को लेकर कई सारे डिबेट चल रहे हैं और दूसरी तरफ दानिश कनेरिया ने सही मौके पे ये बात एक बार फिर उठाया है। शोएब अख्तर का ये बयान कि वाकई में दानिश कनेरिया के साथ भेदभाव हुआ, इस बात की पुष्टि करती है कि दानिश कनेरिया हिंदू होने के चलते पाकिस्तान क्रिकेट में उनके साथ भेदभाव हुआ। लेकिन इन दोनों के बीच में क्या कनेक्शन है ये मैं आपको समझा देता हूं। पहली चीज, दानिश कनेरिया पाकिस्तान से हैं। दूसरी बात ये कि वो हिंदू हैं। और तीसरी बात ये, और सबसे अहम चीज ये कि हिंदू होने की वजह से पाकिस्तान में उनके साथ भेदभाव हुआ। ये बात जो दानिश कनेरिया इतने सालों से कहते आ रहे हैं, जिसकी पुष्टि अब शोएब अख्तर ने भी कर दी है। इन तीनों के चलते ही दानिश कनेरिया तीनों ही बॉक्सेस पे टिक करते हैं, जो कि एक नए सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट यानी कि नागरिकता कानून में बिल्कुल फिट बैठते हैं। पर बड़ा सवाल यह है कि क्या तीनों ही बॉक्स टिक होने के बावजूद दानिश कनेरिया को भारत का नागरिक बनाना चाहिए? क्योंकि ये बात हमें भूलना नहीं चाहिए कि दानिश कनेरिया स्पॉट फिक्सिंग में इन्वॉल्व है। ये बात उन्होंने खुद इतने साल लड़ने के बाद कबूला है कि हाँ, उन्होंने क्रिकेट में स्पॉट फिक्सिंग करी है। क्रिकेट जो कि भारत में अपने आप में एक अलग धर्म माना जाता है, ऐसा एक शख्स जिसने क्रिकेट के साथ इतना गलत काम किया हो, क्या उसको सिटीजन बनाना चाहिए? दानिश कनेरिया सिर्फ दूसरे हिंदू क्रिकेटर हैं पाकिस्तान से। उससे पहले, सबसे पहले जो हिंदू क्रिकेटर थे वो थे अनिल दलपत, जो कि कोइंसिडेंटली दानिश कनेरिया के अंकल थे। इसके अलावा आठ क्रिकेटर टोटल पाकिस्तान में वो खिलाड़ी हैं जो कि नॉन मुस्लिम हैं। रूसी दिनशॉ एक पारसी क्रिकेटर हैं जिनकी काफी ट्रैजिक तरीके से हालात बने पाकिस्तान में। उसके अलावा वालिस मथियास जो कि सबसे पहले नॉन मुस्लिम क्रिकेटर बने, डंकन शार्प, तीसरे एंटवो डिसूजा, चौथे अनिल दलपत, पांचवा सोहेल फजल, छठे दानिश कनेरिया। दानिश कनेरिया जो कि फिलहाल थर्ड हाईएस्ट विकेट टेकन है पाकिस्तान के लिए वसीम अकरम, वकार यूनिस और खुद imran khan के बाद। इकसठ टेस्ट मैच वो पाकिस्तान के लिए खेले हैं, दो सौ इकसठ विकेटें उन्होंने ली हैं, जो कि किसी भी पाकिस्तानी स्पिनर्स के लिए सबसे ज्यादा है। ये खुद पाकिस्तान में अपने आप में एक रिकॉर्ड है। उसके बावजूद भी उनके साथ हमेशा से भेदभाव होता रहा है। और उसके बाद आखिरी non Muslim cricketer, non Muslim cricketer कहना शायद थोड़ा सा सब्जेक्टिव होगा। मैं बात कर रहा हूं यहां पर यूसुफ यूहाना की, जो कि अब मोहम्मद यूसुफ हो चुके हैं। लेकिन इस पूरे डिबेट में एक बात आपको कहना बहुत ज्यादा जरूरी है कि यूसुफ यूहाना, मोहम्मद यूसुफ इसलिए बने क्योंकि उन्हें भी इस बात को लेकर ये चीज पता था कि टीम में काफी भेदभाव होता है, जितने रन वो बनाते हैं वहां से अगर उनको पाकिस्तान का कप्तान बनना है तो उन्हें भी एक मुसलमान होना पड़ेगा। और इसीलिए यूसुफ यूहाना कभी भी पाकिस्तान के कप्तान नहीं बने, लेकिन जब वो मोहम्मद यूसुफ हुए तो वो पाकिस्तान के कप्तान बन गए। पर सवाल यह भी है कि भारतीय क्रिकेटर्स इस बारे में क्या कहेंगे, कि भारतीय गवर्नमेंट क्या कहती है, यह भी हमें देखना पड़ेगा।
ये असली सच्चाई है पाकिस्तान की, जहाँ पर एक, एक जगह हिंदुस्तान है जहाँ पर हमने मोहम्मद अजहरुद्दीन जैसे लोगों को हिंदुस्तान का कप्तान बनाया, 80-90 टेस्ट मैचेस में कप्तानी करी, जब तक वो एंड तक कहते हैं कि वो माइनॉरिटी हैं, और वहाँ पर दूसरी तरफ पाकिस्तान है जिनके प्रधानमंत्री imran khan हैं, और उसके बावजूद अगर किसी स्पोर्ट्समैन को इस तरीके से टॉर्चर झेलना पड़ेगा जिसने 60-65 टेस्ट मैचेस खेले अपनी कंट्री के लिए, ये सबसे ज़्यादा शर्म की बात है।
लेकिन इन सब के बावजूद एक और एंगल है, पाकिस्तान के प्रधानमंत्री imran khan, जो खुद पूर्व क्रिकेटर हैं, सबसे सफल कप्तान है पाकिस्तान के, उन्होंने ये बार-बार कहा है कि पाकिस्तान में हम रिलीजियस माइनॉरिटी को लेकर कोई भी भेदभाव नहीं करते हैं। और ऐसे में जब दानिश कनेरिया का ये कहा है कि हाँ मेरे साथ भेदभाव हुआ है, शोएब अख्तर ने भी इस बात की पुष्टि करी है, तो शायद प्रेशर यहां पर भारतीय गवर्नमेंट से ज्यादा imran khan पर पड़ेगा। और क्या पता दानिश कनेरिया का आखिरकार यही फाइनल ट्विस्ट हो कहानी में।
ABP news आपको रखे आगे।